आदर अविनेंदन आभार नमस्कार आदापसा स्रेकार हेलों और वारी गूद मॉर्निंग तो ओल लेडीज और जेंटलमेन आएम दीपक धर्रा यूर इंग्लिस ट्रेनर और अम बैक विद अन्यू टोपिक टूदेश टोपिक इस स्पीच राइटिंग और स्पीच राइट उसके बारे में बताना उसी गूम क्या कहते हैं प्रेटा याद होतो हमें बैटे रहते हैं हमारे टीचर बताते थे उससे कहते हैं जैसे कि मालूब 15 अगस्त होता है तो कई आपने भी स्टेज पर स्पीच जरूर दी होगी कि बहुए 15 अगस्त इस मनाते हैं यह हुआ था इस दिन हम ऐसा सा करते हैं तो स्पीच बताते हैं कि अपको डालनी पड़ती है कि आप आप बताते हो, respected principal sir, teachers, all my dear friends, good morning to all of you, I am Deepak Dhara of class 12, ऐसे करके आप starting करते हो, लेकिन article में आपको ये चीज़े लिखनी नहीं होती, article में आपने क्या किया, सीधा topic डाला, article लिखा, और इसके वाद आपने topic के बारे में बताना शुरू कर दिया, that is called article, और उसी article को अगर आप stage पे जाके लोगों को सुनाओगे, वो हमारी speech हो जाती है, समझ रहे हो, आपने Republic Day के बारे में लिखा कि Republic Day होता क्या है, कैसे मनाया जाता है, क्या क्या किया जाता है, क्यों मनाया जाता है, तो ये हमारा हो गया article, लेकिन आप इसी को जब stage पे जाके बोलोगे सबके सामने, तो प साइन लिखने है, उनरेबल, प्रिंसिपल, टीचर्स, एन ओल माई डियर फेंस, उनरेबल के जिए आप दूसरा ओर पे लगा सकते हो, रिवियर्ड, या फिर लगा सकते हो, रेवेरेंट, तिनों का लगबग से मही मेनिक होता है, सम मानने है, फिर जाने माने है, मानने है, एक लाइन छोड़ोगे, उसके बाद लिखना लेफ्ट साइड में, गुद मॉर्निक चू आल, गुद मॉर्निक करने के बाद आपको फिर से एक लाइन छोड़नी है, और आपको अपने बारें बताना कि आप कौनसी क्लास के बद चात्र हो, और किस टोपिक के ओपर अपनी की बात है मेरे लिए, it's a matter of great privilege for me, सम्मान की बात है मेरे लिए कि मुझे मोका मिला to deliver a speech on topic की, इस topic पर में speech देने जा रहा हूँ, ये मोका मिला है मेरे लिए सम्मान की बात है, ठीक है, अपने इस सारी चीज़े बताई, और topic वहाँ पर आप डाल दोगे, on topic क्या, Republic Day, क्लियर है, इसके बाद यह हमारा first paragraph हुआ, अब हम करेंगे next paragraph start, next paragraph में क्या करना है आपको, Republic Day के बारे में बताना शुरू करना है, right, तो बताएंगे, Republic Day is celebrated, जो Republic Day है, वो मनाया जाता है, is celebrated every year in India on 26th January, यानि 26 January को, जो Republic Day है, हर साल भारत में मनाया जाता है, Republic means that the citizens of country have the right to elect their leaders, Republic का meaning क्या होता है, Republic का meaning होता है, कि जो भारत की जो नागरिक है, किसी भी country के जो नागरिक है, अब उनको अधिकार है, अपना खुद का निता चुनने का, जैसे कि हम लोग वोट देते हैं, तो हम Republic Day है, ठीक है, पहले क्या होता था, जैसे अंग्रेज हमारे उपराज करते थ हमें कोई मोका नहीं था, हम गुलाम हों की तरह रहते थी, हम गुलाम बना दिया गया था, अपनी मर्जी से अपनी नेता को चुनते हैं, तो ऐसे country को हम बोलते है, Republic, their leaders to lead the nation, lead का मतलब क्या होता है, चलाना, nation मतलब देश, देश को चलाने के लिए हम अपने नेता चुनने क का अधिकार रखते हैं, ऐसे हम देश के अंदर रहते हैं, यह हमारा उगनतन तर है, ठीक है न, Republic Day means, now our nation has its own constitution, Republic का अर्थ क्या हुआ, कि हमारे देश के पास अब अपना खुद का constitution है, constitution में उसे सम्विदान है, and we have now our own rules to run the country, अपने देश को चाने के लिए हमारे खुद के, हमारे खुद के नियम है, हम किसी देश के ऊपर dependent नहीं है, उनके हम गुलाम नहीं है, अब किसी देश के हम अधिन नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं, Republic, इंडिया बेकेम इंडिपेंडेंट ओन 15 अगस्त, जो भारत है, वो अजाद हुआ था, इंडिपेंडेंट बना था, कब, 15 अगस्त को बना था, फ्री हुआ था, कब हुआ था, फ्रीडम कब मिली था हमें, 15 अगस्त, 1947, फ्रम ब्रिटिश रूल, अंग्रेजी जो रूल था, रूल मतलब साशन, अंग्रेजी शाशन से हमें जो चुटकारा मिला था, वो 15 अगस्त, 242 को मिला था, बट, इस ओल केम पुसिबल, अफ्र लोंग स्ट्रगल, लेकिन यह सब कुछ संभव कब हो पाया था, अफ्र लोंग स्ट्रगल, एक बहुत ही लंबा स्ट्रगल हमने जहला था, उसके बाद यह संभव हुआ था, बहुत सारे देशभक्त उन्होंने क्या क्या डाइड फोर कंट्री देश के लिए मर गए, उन्होंने क्या क्या अपनी जो लाइफ है, वो सेक्रिफाइस कर दी, बलिदान कर दी, भारत का जो सम्विदान है, वो केम इन फोर्स, यानि फोर्स में आया था, फोर्स मतलब लागू हुआ था, कब 26 जनवरी 1950 को, तो उसी दिन से हम क्या करते हैं, अपना रिपबलिक डे है, उसको में सेलिब्रेट करते हैं, मनाते हैं, विद ग्रेट जील, जील मतलब उत्सा, पॉम मतलब हरसो लास, दिखावे के साथ, अपना तड़क भठक के साथ, एंट एंदुजियाजम, एंदुजियाजम होता है, जोश के साथ, उत्सा के साथ, उमंग के साथ, ठीक है ना, पूरा एक्टिव होकर हम क्या करते हैं, अप अपना जाता है, जोश के साथ, एंदुजियाजम होता है, जो देश के राश्टपती होते हैं, वो क्या करते हैं, होस्ट करते हैं, होस्ट मतलब क्या होता है, फहराना, किसको, the national flag, राश्ट्री हमारे जो जंड़ा है, उसे फैराते हैं, अइंट प्रेड इस ऑर्गनाइजड, और जो प्रेड होती है, हो क्या किया जाती है, ओरगनाइजड की जाती है, तो हमारी प्रेड की जाती है, हमार कैसे कैसे थियार हमारे पास हमारी जो defense, हमारी जो सुरक्षा का जो बल है, सैनिक बल है, उसका कितना हखशम है, उसकी capabilitiesGreats को हमारा दिखाया जाता है, कहां पर, राजपत पर, and its cultural heritage और भारत की जो सांसकर्थिक heritage है, उसको भी दिखाया जाता है, अलग-अलग राज्जों की जहांखिया निकाली जाती है लास्ट पेरग्राफ citizens decorate their houses जो नागरिक होते हैं वो भी क्या करते हैं अपने घरों को क्या करते हैं decorate करते हैं and offices with tree color balloons रंग भी रंगे जो tree color tree color मिट उसे तिरंगे की जो तिरंगा जंड़ा होता है अलग अलग तीन रंगे जो balloons होते हैं गुपारे होते हैं उनसे क्या करते हैं अपने घरों को अपने offices को सजाते हैं and decorative materials और सजाने वाले जो अन्न materials होते हैं उनका भी प्योग करते हैं enthusiastic atmosphere is seen in the whole country पूरे भारत में full country के अंदर enthusiastic मतलब उत्सा से भरा हुआ देश की आजादी के लिए जिनोंने अपनी life को कुर्बान कर दे अपनी जिंदगी कुर्बान कर दी उन लोगों को हम क्या करते हैं सर्धाजली देते हैं तो ये क्या होगी हमारी speech होगी किस के ओपर? Republic Day के ओपर अगर देखो यही अगर हमारी report होती तो हम क्या करते हैं बस जितनी वे चीज़े होती हैं हमने बता है ऐसा सक किया जाता है ये किया जाता है ऐसे मनाते हैं इसे को हम past में बना देंगे report मतलब क्या होता है? पास की घटना के बारे हम बताना तो हम एरे एक चीज़ की second form लगा देते हैं यहां जाँ पर इसमार उसका हम क्या कर देते हैं वाज और वर्कर देते हैं है जाव को head में convert कर देते हैं यह पास्ट वाली form से लगा देते सारी और हर जिंगा second form से लगा देते हैं जैसे कि मैं कहुँआ कि celebrate होता है तो it is celebrated celebrate किया गया था तो it was celebrated ठीक ना तो इन चाजेएगा कि क्या करनेंगे पास्ट मेंhouse कर देगे तो हमारी क्यों जैगे रिपोर्त राइटिंग तो रिपोर्ट में में स्पीच में तो दिफ्रेंस प्रिक्वाइए रिपोर्ट पास्ट के बारे में लिखें जा जाती है speech हमारी present में होती है ठीक है जरूरी के past के पारे में हो हम बतातें कि ऐसा ऐसा होता है तो ये थी आपके speech writing और इसी से आप report writing भी समझ गए होगे अच्छे से और video भी अच्छे समझ में आई होगे अकर समझ में आई है तो हमारी video को जरूर अपने दोस्तों के बें शेयर करें और आई होब कि आपको 10 out of 10 marks मेलेंगे आपके board exam में so bye bye, take care और मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार